Your Highnesses, Excellencies, G20 के President के तौर पर भारत आप सभी का हार्दिक स्वागत करता है इस समय जिस स्थान पर हम एकत्रित है यहां से कुछी किलोमेटर के फासले पर लगभग धाई हजार साल पुराना एक स्थम्ब लगा हुआ है इस तंब पर प्राक्रित भाषा में लिखा है हेवं लोकसा हित मुखेती अथ यम नातिसु हेवं अर्थाप मानवता का कल्यान और सुख सदेव सुनिश्चित किया जाए दाहे हजार साल पहले भारत की भूमी ने यह संदेश पूरे विश्व को दिया था आईए इस संदेश को याद कर इस जीट पेंटी समीट का हम आरंब करें 21 सदी का यह समय पूरी दुनिया को नई दिशा दिखाने वाला और नई दिशा देने वाला एक महत्वपून समय है यह वो समय है जब बर्सों पुरानी चुनोतियां हमसे नए समाधान मांग रही हैं और इसलिए हमें हुमन सेंट्रिक एप्रोच के साथ अपने हर दाईत्व को निभाते हुए ही आगे बढ़ना है फ्रेंक्स कोविड-19 के बाद विश्व में एक बहुत बड़ा संकट विश्वास के अभाव का आया है युद्ध ने इस ट्रस्ट डेफिसिट को और गहरा किया है जब हम कोविड को हरा सकते हैं तो हम आपसी विश्वास पर आये इस संकट पर भी विजय प्राप्त कर सकते हैं आज G20 के प्रसिडेंट के तौर पर भारत पूरी दुनिया का आवान करता है कि हम मिलकर सबसे पहले इस ग्लोबल ट्रस्ट डेफिसिट को एक विश्वास एक भरोसे में बदले यह हम सभी के साथ मिलकर चलने का समय है और इसलिए सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास का मंत्र हम सभी के लिए एक पत्ध प्रदर्शक बन सकता है वैश्विक अर्थिववस्ता में उथल पुथल हो, नौर्थ और साउथ का डिवाईल हो, इस्ट और वेश्ट की दूरी हो, फूड, फ्यूल और फर्टिलाइजर का मेनेजमेंट हो, टेरिजम और साइबर सिकुरिटी हो, हेल्थ, एनरजी और वाटर सिकुरिटी हो, वर्तमान के साथ ही आने वाली पीजियों के लिए हमें इन चुनावतियों के ठोज समाधान के तरफ बढ़नाई होगा। फ्रेंक्स, भारत की G20 प्रसिडेंसी, देश के भीतर और देश के बाहर, इंक्लूजन का सबका साथ का प्रतिक बन गई है। भारत में ये पीपर्स G20 बन गया, करणों भारतिये इस से जुडे, देश के साथ से ज़्यादा शहरों में, दोसों से ज़्यादा अधिक बैठके हुई। सबका साथ की भावना से ही भारत ने प्रस्ताव रखा था कि अफ्रिकन यूनियन को G20 की स्थाई सदस्यता दी जाए। मेरा विश्वास है कि इस प्रस्ताओं पर हम सब की सहमती है। आप सब पी सहमती से आगे की कारवाई सुरू करने से पहले, मैं अफ्रिकन यूनियन के अध्यक्ष को G20 के स्थाई सदस्यता के रूप में अपना स्थान ग्रहन करने के लिए आमंत्रिक करता हूँ। अध्यूनिय। अध्यूनिय। इसके साथ ही मैं मीडिया के साथियों से भी विनम्र आग्र करूंगा कि वे अब हमें समय दें और इस सभागरू से बाहर जाने का कष्ट करें। प्रधान मंत्री मोदी को आपने सुना बड़ी खबर ये कि एक तो अफ्रीकन यूनियून को सदस्ता मिलने की बाद जी ट्वेंटी में जिसके हम बार-बार बात कर रहे थे भारत के लिए एक बहुत बड़ी कूटनी तक जीत भारत के लिए प्रधान मंत्री के जहां बैठे थे जैसे यह वो शुरू हुआ सबसे पहली नजर इसी बात दे गई कि जिसके लिए कि अज्ग फिए जीए कि अरने की प्राइब प्राज की जीतित हुआ से सब्सक्राइब इस प्रश्वरा नजर के लिए सट प्राइब बात कि आख स्वेश्यार को जोुआ थे प्रेप्राइब तरह कॉमन लेंडिंग पॉइंट वस अल्टिमेटली फैशन डाउट राशी की स्कूल फीड डेलिगेट प्लेट के नाम क्या आगे जो निम प्लेट थी उसमें इंडिया नहीं लिखा था इस बार भारत लिखा था अंग्रेजी में लिखा था लेकिन भारत लिखा था बी भारत प्राइम मिनिस्टर अफ भारत के नाम से प्राइम मिनिस्टर अफ भारत के तौर पर प्रिखान मंतरी ने अपने ओपनिंग रिमांक्स रखे जिसमें सबका साथ सबका विकास की बात की किस तरह से साथ शेहरों में जी ट्विंटी के इस अध्यक्षता के साल में मीट कि वहां भारत लिखा हुआ है बिल्कुल सबकी नाजार उसी पर कही और अभी तो जी ट्विंटी चल रहा है किशोर और चुनावी साल है तो यह जो भारत लिखावा यह कई समय पूरे साल भर जो है चाया रहेगा और इसके राजनिती खुब होगी लेकिन प्रहाल मंत्री ने इन अपने संबोलन में यह एक तरह से फिर से वह पार जाहिए सब्सक्राइब नियुक्स